हेलो बच्चों, तो बच्चों पिछली जो वीडियो थी उसके अंदर हमने समझा था टैक्सेशन में जो इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं यानी GST, goods and services taxes, वो किस तरह से अप्लाई होते हैं, किस तरह से जो डीलर है वो जीएसटी पे करता है, किस तरह से कंज्यूमर को जीएसटी पे करनी पड़ती है। तो आज हम बात करेंगे डायरेक्ट टैक्स के बारे में। डायरेक्ट टैक्स जो डायरेक्टली आपके ऊपर इफेक्ट डालते हैं, यानी जो एक तरह से आप खुद पे करते हैं डायरेक्ट, जैसे INCOME TAX. आपकी जो भी इनकम होती है साल भर में, उस साल भर के ऊपर जो है सरकार कुछ स्लैब तय करती है, उस स्लैब के अकॉर्डिंग आपको अपनी इनकम पर टैक्स देना पड़ता है। तो उस INCOME TAX का यूज़ हम कैसे कैसे करते हैं, INCOME TAX का यूज़ जो गवर्नमेंट अपने जो प्लान्स होते हैं, अपने जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको बनाने में करती है, ताकि जो पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटी दे सके, पब्लिक का पैसा यूज़ करके सही जगह यूज़ करके पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटी मिल सके, इसीलिए INCOME TAX हम पे करते हैं। और INCOME TAX हर एक जो भी जिम्मेदार नागरिक है उसको अगर वो इनकम करता है तो डेफिनेटली इनकम का टैक्स उसे ज़रूर देना चाहिए। लेकिन टैक्स देने में क्या-क्या चीज़ें ऐसी होती हैं, क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जिससे हम अपना टैक्स थोड़ा सा कम कर सकते हैं। टैक्स हम दे रहे हैं लेकिन जो हम चीज़ें कुछ सेविंग्स करते हैं उन सेविंग्स के ऊपर सरकार कहती है, गवर्नमेंट कहती है कि भाई आप कुछ अपने टैक्सेस को कम कर सकते हो क्योंकि आप कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। तो यहाँ पर दो हमारे पास टैक्स प्लान होते हैं, जो टैक्स स्लैब है दो हमारे पास है, एक जो पिछले पुराने समय से चला आ रहा है और एक जो नया टैक्स स्लैब बना था। दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे और कहाँ पर क्या आपको छूट मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से वो सारे डिस्कस करेंगे। ठीक है, कैसे कैसे आप अपने टैक्स में थोड़ा कमी कर सकते हैं। अगर टैक्स आप पे कर रहे हैं, आपकी इनकम टैक्सेबल इनकम में आती है तो आप टैक्स तो ज़रूर पे करेंगे, लेकिन आप अपनी टैक्सेबल इनकम में कैसे कैसे आप जो गवर्नमेंट की स्कीम्स है उनका फ़ायदा उठा सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करते हैं। ठीक है, सबसे पहले जो INCOME TAX, INCOME TAX वही सेंट्रल गवर्नमेंट जो हमारी इनकम पर लगाती है, जो किसी इंडिविजुअल की इनकम हो सकती है, किसी कंपनी की इनकम हो सकती है। अब इसमें हमारे पास कुछ टर्म्स आती हैं जैसे फाइनेंशियल ईयर। तो फाइनेंशियल ईयर जब काउंट होता है तो जो इंडियन गवर्नमेंट है उसके हिसाब से फाइनेंशियल ईयर काउंट होता है फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च नेक्स्ट ईयर तक, वो फाइनेंशियल ईयर होता है। असेसमेंट ईयर होता है the next year after the financial year. तो फाइनेंशियल ईयर जो हो गया उसके अगला जो साल होता है उसको बोलते हैं assessment year. Gross income, total income earn from the different sources in a financial year. एक फाइनेंशियल ईयर में जितने भी आपके सोर्सेज हैं उन सोर्सेज से आपको कितनी इनकम मिलती है उसको बोलते हैं ग्रॉस इनकम। अब ये सारा हो गया। अब इसके बाद कुछ एग्जाम्पशन हमें मिलती हैं, कुछ छूट हमें मिलती हैं, वो क्या-क्या होती हैं। ठीक है, सबसे पहले H R A, house rent allowance, ठीक है, स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन क्या होता है? Standard deduction of fifty thousand is allowed for the salaried और इंडिविजुअल पर्सन। अगर कोई सैलरी पर सैलरी लेता है कहीं से, इंडिविजुअल पर्सन है, तो उसको पचास हज़ार रुपये की छूट मिलती है। स्टैंडर्ड डिडक्शन ये सभी को मिलता है। डिडक्शन अंडर सेक्शन एटीसी, अब और क्या क्या डिडक्शन होते हैं। एटीसी जो होता है उसके अंदर एक person can claim a deduction of up to one point five lakh under section eighty C. जो एटीसी जो सेक्शन होता है उसके अंदर एक पर्सन जो है वन पॉइंट फाइव लाख तक का डिडक्शन जो है वो ले सकता है।
अब इसमें क्या-क्या इन्वेस्टमेंट होती हैं जिससे आपको डिडक्शन यहाँ पर मिल सकती है। इसमें जैसे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट अगर आपने परचेज़ किया हुआ है, या आपने नेशनल पेंशन स्कीम परचेज़ की हुई है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम आप पे करते हैं, इक्विटी लिक्विड सेविंग स्कीम्स हैं, ये सारे वो हैं जहां पर आपको इस डिडक्शन का फ़ायदा मिल सकता है अगर आपने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की हुई है तो। डिडक्शन अंडर सेक्शन 80D, जो 80D सेक्शन होता है उसके अंदर एक person can save tax on the medical insurance premium paid for the self, family and dependent parent up to 25,000 under section 80D। अगर आपने कोई मेडिक्लेम पॉलिसी ले रखी है तो उसमें 25,000 तक की आप छूट ले सकते हो। यानी अगर आपने मान लो प्रीमियम पे किया हुआ है हेल्थ इंश्योरेंस का 30,000, तो उसमें आपको 25,000 रुपये का जो होगा उस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा, बाकी के पे आपको टैक्स देना होगा। Interest on home loan under section 24 deduction of up to two lakh for interest on the home loan under section 84, uh, 24। अगर सेक्शन 24 है उसके अंदर आपको होम लोन पर 2 लाख तक की छूट मिल सकती है। Deduction under section 80, deduction for the interest on education loan under section 80 for a maximum of 8 financial year. अगर आपने एजुकेशन लोन लिया हुआ है तो उस पर 8 फाइनेंशियल ईयर तक आपको कोई टैक्स पे नहीं करना है। Deduction under section 80G, under this section one may avail deduction of 50% or 100% of the total amount donated to a organization depending on the type of organization. अगर आप कहीं पर डोनेशन करते हो तो जो ऑर्गेनाइजेशन की टाइप है उसके अकॉर्डिंग आप वहाँ पर भी अपने कुछ छूट ले सकते हो। जो आप डोनेट करते हो उस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। जैसे कुछ डोनेशंस यहाँ पर आपको दिखा रखी हैं, prime minister national relief fund है, फैमिली वेलफेयर रिलीफ फंड है, या इन सब पर 100% तक की आपको डिडक्शन मिलती है। यानी जो भी आप यहाँ पर डोनेट करोगे उस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना। और यहाँ पर अगर आप डोनेट करते हो जो नीचे की आपके 3-4 हैं, ये आपको क्वेश्चन में अंदर मिल जाएगा कि भाई किस पर 50% का आपको छूट मिलेगी, किस पर 100% की मिलेगी, ये उसमें मिल जाएगा क्वेश्चन में। तो ये आपको सारा याद नहीं करना है कि किस पर क्या छूट मिलती है आपको। डिडक्शन अंडर 80TTA, तो इसके अंदर आपको 10,000 रुपये तक की डिडक्शन मिलती है on income from the saving account interest under section 80TTA। आपका सेविंग अकाउंट है अगर और उससे जो आप इंटरेस्ट अर्न कर रहे हो वो भी एक तरह से आपकी इनकम ही है, उस इंटरेस्ट पर भी आपको 10,000 रुपये तक की छूट मिलती है। यानी 10,000 रुपये तक अगर इंटरेस्ट आपको मिलता है तो उस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। उसके बाद ये सारा डिडक्शन करने के बाद हमारे पास जो आती है वो होती है हमारी taxable income. It is the income used to calculate the income tax in the given financial year by subtracting the assumption and deduction allowed from the gross income. जो भी ग्रॉस इनकम थी उसमें सारी जो हमने डिडक्शन ऊपर पड़ी ये सारी माइनस करने के बाद जो हमारे पास बचता है उसको हम बोलते हैं टैक्सेबल इनकम, जिस पर INCOME TAX आपका काउंट होगा। अब INCOME TAX काउंट होने के लिए जो स्लैब आपको दिया हुआ है ये Income tax for the financial year 2019 to 20 और असेसमेंट ईयर आप ये कह सकते हो 2020 से 21। इसमें अगर आपकी एज 60 ईयर्स तक की है तो ये स्लैब है। इस स्लैब में कहता है कि भाई अगर आपके इनकम, टैक्सेबल इनकम 2,50,000 रुपये तक है तो आपको कोई टैक्स पे नहीं करना। अगर आपकी इनकम 2,50,000 से लेकर 5 लाख तक है तो आपको जो भी 2,50,000 से ऊपर की इनकम होगी उस पर 5% का टैक्स देना है। 5 लाख से लेकर अगर 10 लाख तक इनकम है तो इसके अंदर आपको 12,500 प्लस 5 लाख से ऊपर जो इनकम आएगी उस पर 20% का टैक्स देना है। और अगर आपकी इनकम 10 लाख से ऊपर है तो आपको 1,12,500 रुपये तो टैक्स देना है, प्लस 10 लाख से ऊपर जो भी इनकम बनेगी उस पर 30% का आपको टैक्स देना है। अगर आपकी एज 60 ईयर्स से ज़्यादा है, मतलब सीनियर सिटीज़न है, आपकी तो नहीं होगी लेकिन आपको तो क्वेश्चंस करने तो उसमें आपको यूज़ करना है, तो सीनियर सिटीज़न के लिए ये INCOME TAX स्लैब है। पहले स्लैब में 3 लाख तक कोई इनकम, कोई INCOME TAX नहीं देना। अगर 3 से लेकर 5 लाख तक इनकम होगी तो 3 लाख से ऊपर की जो इनकम होगी उस पर 5% का टैक्स देना है। 5 लाख से 10 लाख तक इनकम होगी तो 10,000 रुपये प्लस 5 लाख से ऊपर जो इनकम है उस पर 20% टैक्स। और अगर 10 लाख से ऊपर इनकम है तो 1,10,000 प्लस 10 लाख से ऊपर जो इनकम है उस पर 30% का टैक्स पे करना है। अब ये सारा टैक्स पे करने के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट एक रिबेट हमें फिर और मिलता है, tax rebate under section 87A। A tax rebate under section 87A is allowed to individual taxpayer a maximum amount of rupees 12,500 for taxable income up to rupees 25 lakh. Up to rupees 25 lakh तो नहीं होना चाहिए, टू फाइव लाख होना चाहिए, ये चेक कर लेते हैं एक बार। Under section TTA up to rupees 5 lakh है यहाँ पर। अगर आपकी टैक्सेबल इनकम 5 लाख तक होती है, इसको ठीक कर लेंगे कि अगर टैक्सेबल इनकम पाँच लाख पाँच लाख तक होती है तो आपको इस अंडर सेक्शन 87A के अंदर जो भी आपका INCOME TAX बनेगा उस पर 12,500 रुपये की आपको और रिडक्शन मिल जाएगी। अब ये सारा डिडक्शन करने के बाद जितना भी आपका टैक्स बनता है उसके बाद भी आपको एक टैक्स और देना पड़ता है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। A cess is a form of tax collected by the government for the development और welfare of the health and education sector. At present 4% health tax and education cess impose on the income tax calculated. यानी जो भी आपका INCOME TAX कैलकुलेट किया गया उसके ऊपर 4% का टैक्स और लग के तब जाके आपका फाइनल एक INCOME TAX बनता है।
अब किस तरह से आपको INCOME TAX का ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। अब बस इन्हीं चीज़ों को ही आपको प्रोसेस वाइज फॉलो करना है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ग्रॉस इनकम निकालनी है। ग्रॉस इनकम यानी जितने भी रिसोर्सेज हैं आपके इनकम के, उन सारी इनकम को ऐड कर देना है, तो उससे आपके पास ग्रॉस इनकम आ जाएगी। उसके बाद subtract the assumption H R A, अगर एच आर ए के लिए एलिजिबल है तो वो सब्ट्रैक्ट करना है। And standard deduction from the gross income, और ग्रॉस इनकम में से स्टैंडर्ड डिडक्शन जो पचास हज़ार रुपये का होता है वो आपको माइनस कर देना है। उसके बाद जो भी हमारे डिडक्शंस होते हैं अलग अलग, A T C, A T D, A T E, A T G, इसके अंदर जितने भी डिडक्शन हो सकते हैं पॉसिबल, वो सारे के सारे आपको माइनस करने हैं। माइनस करने के बाद आपको मिलेगी टैक्सेबल इनकम। उस टैक्सेबल इनकम पर जो उसका स्लैब होगा, उस स्लैब के अकॉर्डिंग आप INCOME TAX कैलकुलेट करेंगे। और INCOME TAX कैलकुलेट करने के बाद अगर 87A के, अ, हिसाब से उसको कुछ और INCOME TAX के अंदर रिलीफ मिल सकता है, तो 87A है यहाँ पर, हम्म, 87A के अंदर अगर उसको कुछ और रिलीफ मिल सकता है तो यहाँ पर उसको वो रिलीफ मिलेगा 12,500 का। और वो करने के बाद फिर आपको यहाँ पर 4% का INCOME TAX और उसमें ऐड कर देना है, तब जाके फाइनली जो हमारे पास बनेगा वो बनेगा उसका INCOME TAX। तो ये तो था पुराने वाला स्लैब जो हमारा पहले से चलता आ रहा है। अभी लोगों के पास ऑप्शन है कि वो पुराने स्लैब से पे कर सकते हैं या फिर नए स्लैब से पे कर सकते हैं। नए स्लैब के अंदर क्या है, इस स्लैब के अंदर जो भी डिडक्शंस होती हैं, जो भी डिडक्शन है H R A, standard deduction under section A T C, A T D, ये सारे में से कोई भी डिडक्शन एप्लीकेबल नहीं होती। ठीक है, डायरेक्टली बस आपको ये स्लैब दे रखा है, स्लैब को आपको फॉलो करना है और स्लैब को फॉलो करके आपका INCOME TAX बनेगा। जैसे अगर आप 2.5 लाख तक कमाते हैं तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। अगर 2.5 लाख से 5 लाख तक कमाते हैं तो आपको पाँच, ढाई लाख से ऊपर की जो इनकम है उस पर 5% का टैक्स होगा। और 5 से 7 लाख है तो आपको 12,500 का टैक्स देना है, प्लस 5 लाख से ऊपर जो इनकम है उस पर 10% का टैक्स देना है। तो इस तरह से आगे पूरा स्लैब आप पढ़ सकते हैं। इस पूरे स्लैब के अकॉर्डिंग आपको INCOME TAX पे करना है। अगर हम अपने हिसाब से देखें तो ये जो INCOME TAX स्लैब है इसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना आसान है, क्योंकि कोई डिडक्शन तो हमें करनी नहीं है, सीधा सीधा बस कैलकुलेट करना है कितनी इनकम है, उसके हिसाब से जो भी उसका INCOME TAX बनता है वो निकाल देंगे। लेकिन अगर एक पर्सन के हिसाब से देखा जाए तो कई बार जो पुराना वाला INCOME TAX का स्लैब है उससे आपको टैक्स कम देना पड़ता है। तो बहुत से लोग अभी पुराने वाले टैक्स स्लैब को ही, आ, फॉलो कर रहे हैं। अब जो क्वेश्चन है, हमें क्वेश्चन में वो बताएगा हमें कि भाई नए वाला टैक्स स्लैब आपको फॉलो करना है या नहीं करना है। तो यहाँ पर आपको, अ, कहता है कि फर्स्ट क्वेश्चन में in the financial year 2019 to 20 mister Aman age 35 year, यानी सीनियर सिटीजन वाला तो आपको नहीं लगाना। Gross income was rupees six lakh ninety eight thousand exclusive of H R A, यानी जो ग्रॉस इनकम है वो 6,98,000 है। ठीक है, ग्रॉस इनकम Six lakh ninety eight thousand. He deposit rupees six thousand per month in NPS, यहाँ पर वो इतना जमा करता है। Two lakh twenty four thousand nine hundred yearly as LIC premium. He purchase NSC worth rupees forty thousand. He donated rupees fifteen thousand in chief minister relief fund. ठीक है, calculate the income tax paid by the mister Aman at the end of the financial year. तो ग्रॉस इनकम में आपको कुछ और ऐड करना नहीं है बस, क्योंकि यहाँ पर कोई इंटरेस्ट विंटरेस्ट से और कहीं से अर्निंग नहीं हो रही है, उसकी बाद एक ही अर्निंग है यहाँ पर टोटल मिलाकर जो दे रखी है आपको six lakh ninety eight thousand. अब उसके बाद क्या करना है, सबसे पहला काम क्या करना है, हमें इसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन करना है। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना होता है, पचास हज़ार का स्टैंडर्ड डिडक्शन हो गया, तो ये बना आपके पास सिक्स लाख फोर्टी एट थाउजेंड। अब इसमें से जो जो डिडक्शन हो सकते हैं, जो उसने इन्वेस्टमेंट करी है उसके हिसाब से हम यहाँ डिडक्शन करते हुए चलते हैं। तो deduction under eighty C, deduction under eighty C. अब उसके अंदर उसने क्या क्या करा है, एनपीएस में छः हज़ार रुपये पर मंथ वो पे करता है, तो पर मंथ यानी बारह सौ मल्टीप्लाई कर देंगे छः हज़ार को, बहत्तर हज़ार रुपये हो गया। उसके बाद एल आई सी प्रीमियम ये कितना है, ये है चौबीस हज़ार नौ सौ। एन एस सी के अंदर चालीस हज़ार रुपये, तो टोटल मिलाकर बन गया आपके पास ज़ीरो ज़ीरो नाइन, चार और दो छः, सात और दो नौ, नौ और चार तेरह, one lakh thirty six thousand nine hundred. तो सेक्शन एटी सी है उसके अंदर आप मैक्सिमम डेढ़ लाख तक की छूट ले सकते हो, तो ये इससे कम है अभी ये लिमिट, यानी ये पूरी की पूरी हमारी टैक्सेबल इनकम में से, जो टोटल इनकम में से ये माइनस हो जाएगा। तो जो बैलेंस हमारे पास अब क्या बचा, बैलेंस बचा हमारे पास six lakh forty eight thousand था, उसमें से one lakh thirty six thousand nine hundred का हमें डिडक्शन मिल गया, तो हमारे पास बचा ये zero zero ten minus nine one, seven minus six one, four minus three one and six minus one five, तो five lakh eleven thousand and one hundred rupees ये हमारे पास अभी टोटल इतना बचा। अब इसमें से कहता है कि जो डोनेशन है पंद्रह हज़ार रुपये की डोनेशन दी गई, तो डोनेशन जो आती है वो एटी जी के अंदर आती है, कितनी है पंद्रह हज़ार। अब जो यहाँ पर डोनेशन दी गई है वो है चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के अंदर। तो चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के अंदर जो हंड्रेड परसेंट डिडक्शन होता है, यानी जितना भी आप डोनेशन कर रहे हो आपको टैक्स नहीं देना पड़ता। तो इसको और माइनस करेंगे और माइनस करने के बाद आपके पास बनेगा टैक्सेबल इनकम।
तो टैक्सेबल इनकम बनी हमारे पास पाँच लाख ग्यारह हज़ार सौ रुपये में से पंद्रह हज़ार रुपये माइनस कर देंगे तो four lakh ninety six thousand one hundred rupees ये बन गया हमारे पास टैक्सेबल इनकम। अब टैक्सेबल इनकम में कह रहा था कि वो जो ढाई लाख तक है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर ढाई लाख से पाँच लाख तक के बीच में है तो टैक्सेबल इनकम जितनी भी आपकी आएगी उसमें पाँच परसेंट का आपका टैक्स बनेगा। तो पाँच परसेंट का इसका टैक्स हम निकालते हैं, वो निकालने के लिए आपको क्या करना है, इसमें से ढाई लाख माइनस कर देना है। तो INCOME TAX कितना बना, आ, इसमें से ढाई लाख आप माइनस करोगे और ये जो भी इनकम आएगी उसका पाँच परसेंट आपको टैक्स देना होगा। तो यहाँ पर देखिए zero zero one six nine minus five four, four minus two, two lakh forty six thousand one hundred, इसका पाँच परसेंट हम निकाल लेते हैं। तो ये आ गया पाँच, पाँच छः तीस, पाँच चौक बीस और तीन तेईस, पाँच दूनी दस और दो बारह, यानी बारह हज़ार तीन सौ पाँच रुपये का बन गया उसका INCOME TAX. अब लेकिन ये INCOME TAX करने के बाद भी हमने देखा कि जो टैक्सेबल इनकम है वो पाँच लाख से कम है, तो इसका मतलब यहाँ पर एक डिडक्शन हमें और मिल जाता है एटी सेवन ए का। तो उस एटी सेवन ए के अंदर हमें डिडक्शन मिलता है बारह हज़ार पाँच सौ का। तो टैक्स रिबेट हमें कितना मिल रहा है, बारह हज़ार पाँच सौ का टैक्स रिबेट मिल रहा है, यानी INCOME TAX हमारा कितना बना अब बारह हज़ार तीन सौ पाँच में से बारह हज़ार पाँच सौ माइनस करोगे तो भाई ये तो नेगेटिव में चला गया ना। अब नेगेटिव में चले जाने का मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट आपको कुछ देगी, नेगेटिव में चला गया इसका मतलब आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है, तो आंसर आ जाएगा नील। तो कोई भी टैक्स आपको इसमें पे नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, question number second. Second question में कहा कि जो फाइनेंशियल ईयर है आपके पास twenty nineteen to twenty, Mrs Sumita age sixty two years. अगर एज सिक्सटी टू ईयर्स है तो यहाँ पर जो सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आ गए तो उसमें सीनियर सिटीजन वाला स्लैब हमें फॉलो करना पड़ेगा। Annual income was rupees seven lakh fifty thousand exclusive of H R A. She deposit rupees seven thousand five hundred per month in G P F and rupees this per half yearly in L I C, purchase N S C worth rupees this and donated rupees twenty thousand in a charitable trust on which fifty percent deduction. यानी जो ग्रॉस इनकम है यहाँ भी आपको सिर्फ एक ही दे रखी है, यहाँ पर सेवन लाख फिफ्टी एट थाउजेंड।
अब इसमें से जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो आप माइनस कर दो पचास हज़ार की, तो आपके पास कितना रह गया, सेवन लाख एट थाउजेंड। ये आपके पास अभी जो इनकम है जिस पर टैक्स कैलकुलेट होना है। लेकिन उससे पहले जब जो डिडक्शंस हैं एटीसी के अंदर जो डिडक्शन आ रही है वो क्या क्या है हमारे पास। एक तो जीपीएफ है, जीपीएफ में सात हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ जमा कर रहे हैं, तो टोटल मिलाकर कितना बना, ज़ीरो ज़ीरो ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर प्लस में सिक्स यानी नाइन्टी। और उसके बाद फिर कहता है rupees twenty three thousand four hundred पर हाफ ईयर। पर हाफ ईयर मतलब साल में दो बार हो गया, तो एल आई सी जमा कर रहे हैं कितनी, तेईस हज़ार चार सौ की किस्त जमा कर रहे हैं साल में दो बार, तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड ये हो गया। उसके अलावा एन एस सी जो है उनके पास है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट पच्चीस हज़ार रुपये के, एन एस सी कितना ये पच्चीस हज़ार, तो इसका टोटल बन गया आपके पास ज़ीरो ज़ीरो, ये आ गया आपके पास सिक्स प्लस एट फोर्टीन और six plus five eleven plus one twelve, one carry करेंगे टेन और सिक्स यानी सिक्सटीन, तो one lakh sixty two thousand four hundred. अब लेकिन जो इसके अंदर डिडक्शन है, मैक्सिमम डिडक्शन आपका एक लाख एक लाख पचास हज़ार का मैक्सिमम डिडक्शन हो सकता है, यानी ये पूरा का पूरा डिडक्ट नहीं होगा, इसमें से सिर्फ एक लाख पचास हज़ार डिडक्ट होगा। तो बैलेंस हमारे पास कितना बच गया अब, सात लाख आठ हज़ार में से एक लाख पचास हज़ार आप कर दोगे माइनस, तो एट माइनस ज़ीरो करोगे आप एट आ जाएगा, ten minus five five, six minus one five, यानी five lakh fifty eight thousand ये आपके पास बैलेंस बचा। अब इसमें से जो उसने डोनेशन दिया उस डोनेशन का फिफ्टी परसेंट डिडक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है फिफ्टी परसेंट डिडक्शन, अगर कुछ नहीं दिया होगा तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट डिडक्ट होगा। तो कितना डोनेशन दिया है, बीस हज़ार, तो बीस हज़ार में से आपको दस हज़ार माइनस कर देना है, तो जो टैक्सेबल इनकम है वो आपकी क्या बनेगी, टैक्सेबल इनकम तो फाइव लाख फिफ्टी एट थाउजेंड में से माइनस कर दो आप ट्वेंटी थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट, ठीक है, यानी दस हज़ार माइनस करना है, दस हज़ार माइनस करने के बाद आ गया five lakh forty eight thousand, ये टैक्सेबल इनकम है। अब सीनियर सिटीजन का जो स्लैब है उसके अकॉर्डिंग अगर इनकम पाँच लाख से ऊपर होती है तो उसमें आपको कितना देना पड़ेगा टैक्स, उसके लिए आपको स्लैब देखना पड़ेगा।
तो income tax अगर हम पाँच लाख से ऊपर वाले को देखते हैं तो पाँच से दस लाख तक अगर होता है तो दस हज़ार रुपये देना है और जो भी इनकम पाँच लाख से ऊपर की होगी उस पर ट्वेंटी परसेंट टैक्स लगेगा। तो INCOME TAX कितना कैलकुलेट हुआ, दस हज़ार रुपये तो देना ही देना है, प्लस जो पाँच लाख से ऊपर की इनकम है यानी कितनी बनेगी इसकी फोर्टी एट थाउजेंड, उसका ट्वेंटी परसेंट और देना है। तो फोर्टी एट थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट और निकाल देंगे हम, तो दस हज़ार ये हो गया, प्लस फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स, नौ हज़ार छः सौ यानी उन्नीस हज़ार छः सौ का ये टैक्स देना है। अब जो सेक्शन एटी सेवन ए होता है उसमें डिडक्शन तब मिलता है जब टैक्सेबल इनकम पाँच लाख से कम होती है, तो एटी सेवन ए के अंदर कोई डिडक्शन इसको बारह हज़ार पाँच सौ का था वो नहीं मिलेगा, यानी इतना उसको INCOME TAX देना ही देना है। अब इसके ऊपर भी लेकिन हेल्थ एंड एजुकेशन सेस और लगाना है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ये कितना चार परसेंट का हो जाएगा, तो चार छः चौबीस, चार तीन छत्तीस और दो अड़तीस, चार और तीन सात, तो ये और कर देंगे तो टोटल जो INCOME TAX बनेगा उन्नीस हज़ार छः सौ के अंदर सेवन एट फोर और ऐड कर देंगे तो twenty thousand three hundred and eighty four rupees ये उसका INCOME TAX टोटल कैलकुलेट होगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर कहता है financial year twenty nineteen to twenty annual income of mister Bhasin, इनकी एज दे रखी है फोर्टी एट ईयर्स, यानी INCOME TAX जो है वो सीनियर सिटीजन वाला नहीं लेना हमें। तो उनकी इनकम है nine lakh fifty thousand. He deposit rupees nine thousand two hundred in N P S per month और twenty nine thousand as L I C premium, forty two thousand as tuition fee of his two children. He purchased a mediclaim policy of eighteen thousand four hundred. He paid rupees one lakh nine thousand as interest and eighteen thousand as principal on the home loan. Calculate the income tax paid by Mister Bhasin at the end of the financial year. तो सबसे पहले तो टोटल जो ग्रॉस इनकम है वो भी यहाँ पर कुछ और नहीं दे रखी, सीधा नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड की दे रखी है। तो ग्रॉस इनकम हो गई नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब इसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन करेंगे पचास हज़ार का, तो जो बैलेंस है हमारे पास वो रह गया नाइन लाख। अब इस पर आपको INCOME TAX देखना है कैसे कैसे, तो उससे पहले डिडक्शन कर लेते हैं। जो एटीसी है उसके अंदर कितनी डिडक्शन आ रही है, एटीसी के अंदर एनपीएस आता है, उसमें नौ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ है, एनपीएस नौ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ, बारह दूनी चौबीस, बारह ने एक सौ आठ और दो एक सौ दस। उसके अलावा फिर twenty nine thousand as L I C premium, twenty nine thousand He paid rupees 42,000 as the tuition fees. जो जो 42,000 as a tuition fees जा रही है वो भी सेक्शन एटी सी के अंदर आती है। कितनी थी? 42,000। तो क्वेश्चन नंबर, अ, थर्ड देखते हैं। इसमें कहता है कि in financial year 2019 to 20 the annual income of mister Bhasin age 48 years. तो एज 48 ईयर्स है, यानी सीनियर सिटीजन वाले स्लैब में नहीं जाना है हमें। कहता है कि was rupees nine thousand nine lakh fifty thousand, ये टोटल इनकम दे रखी है। और बाकी यहाँ पर फिर आपको कहता है कि 9,200 rupees per month in N P S and 29,000 as L I C premium. He paid rupees 42,000 as tuition fee of his two children. He purchased a mediclaim policy of rupees 18,400 and he paid rupees one lakh nine thousand as the interest and the 18,000 as principal on the home loan. तो calculate the income tax paid by the Mister Bhasin. अब यहाँ पर भी इन ग्रॉस इनकम आपको सिर्फ एक ही जगह दे रखी है 9,50,000। तो ग्रॉस इनकम आ गई आपके पास 9,50,000। उसमें से आपने स्टैंडर्ड डिडक्शन कर दिया कितना, एक लाख पच-, अ, सॉरी पचास हज़ार का स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार का हो गया, तो बैलेंस हमारे पास रह गया 9 लाख। अब उसके बाद जो सेक्शन एटी सी है उसके अंदर क्या क्या आपके पास इन्वेस्टमेंट हो रही है। सबसे पहले कह रहा है कि ही deposit 9,200 per month in N P S, 9,200 per month, per month को 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, बारह दूनी चौबीस, बारह ने एक सौ आठ और दो एक सौ दस। उसके बाद फिर कहता है कि 29,000 as L I C premium, 29,000। He paid rupees 42,000 as tuition fee, जो ट्यूशन फ़ी होती है दो बच्चों की वो भी इसके अंदर आती है, ठीक है। ट्यूशन फ़ी कितनी, 42,000। और purchase a mediclaim policy, mediclaim policy इसमें नहीं आती है। He paid rupees one lakh nine thousand as interest and 18,000 as principal on the home loan. जो प्रिंसिपल ऑन होम लोन है वो एटी सी के अंदर आता है, ठीक है। प्रिंसिपल ऑन होम लोन ये कितना है, 18,000। इन सबको ऐड करो तो 0 0, ये आ गया आपके पास 4, 8 और 2 10, 10 और 9 19, फिर यहाँ बजाय 2 और 2 4, 4 8 और 1 9, और फिर ये आ गया यहाँ, तो ये आ गया 1,99,400। अब लेकिन एटी सी के अंदर आप मैक्सिमम रिबेट आपको मिल सकता है 1,50,000 का।
यानी आपको जो पास जो बैलेंस बच गया उसके लिए नाइन लाख, नाइन लाख में से आपको one lakh fifty thousand minus करना है, यानी ये पूरा माइनस नहीं कर सकते आप, तो आपके पास बचा सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब उसके बाद जो सेक्शन आता है आपके पास मेडिक्लेम पॉलिसी के लिए, मेडिक्लेम पॉलिसी के लिए आता है सेक्शन एट्टी डी, ठीक है, section eighty D mediclaim policy. तो इसमें आपको पच्चीस हज़ार तक की छूट मिल सकती है। ये मेडिक्लेम पॉलिसी ले रहा है अठारह हज़ार चार सौ की, लेकिन छूट आपको मिलेगी सिर्फ पच्चीस हज़ार तक, ठीक है। तो पच्चीस हज़ार से तो कम ही है ये, यानी पूरा का पूरा ये कम हो जाएगा, तो बैलेंस अब कितना रह जाएगा आपके पास आया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उसमें से एटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड आप माइनस कर देंगे, तो ये रही आपके पास कितना, zero zero ten minus four six, nine minus eight one, four minus one three, seven lakh thirty one thousand and six hundred. अब उसके बाद फिर कहते हैं कि जो इंटरेस्ट पे करते हैं आप होम लोन के ऊपर, उसमें दो लाख तक का रिबेट मिल सकता है, तो ये दो लाख से कम है, यानी ये भी माइनस करो। अब ये कौन सा सेक्शन होता है, ये होता है सेक्शन ट्वेंटी फोर। सेक्शन वेक्शन देख लेना एक बार, अगर कुछ गलत हो जाए तो सेक्शन ट्वेंटी फोर ही है, ठीक है। इसमें आपको ये आएगा इंटरेस्ट ऑन होम लोन, ये वन लाख नाइन थाउजेंड, तो इसमें मैक्सिमम दो लाख तक का रिबेट है, यानी ये माइनस करो। अब इसके बाद आपके पास जो ये जो बैलेंस आएगा ना, और तो कुछ माइनस अब करना नहीं है, तो अब जो बैलेंस आएगा वो बनेगी हमारी टैक्सेबल इनकम। तो टैक्सेबल इनकम निकालने के लिए आपको seven lakh thirty one thousand six hundred में से माइनस करना है वन लाख नाइन थाउजेंड। तो यहाँ से आ गया हमारे पास सिक्स आ गया, eleven minus nine two two six lakh twenty one thousand and six hundred rupees, ये होगी टैक्सेबल इनकम। अब टैक्सेबल इनकम पे टैक्स लगाएंगे। अब टैक्स यहाँ पर पाँच लाख से ऊपर की इनकम पर दस हज़ार रुपये लगेगा और प्लस जो भी पाँच लाख से ऊपर की इनकम है उस पर बीस परसेंट लगेगा। ऐसा ही है, एक बार स्लैब चेक कर लेते हैं। नहीं, दस हज़ार तो सीनियर सिटीज़न का था ना, तो नॉर्मल का है बारह हज़ार पाँच सौ, बारह हज़ार पाँच सौ और पाँच लाख से जो ऊपर की इनकम है उस पर लगेगा आपका ट्वेंटी परसेंट का टैक्स। तो INCOME TAX कितना बना, बारह हज़ार पाँच सौ प्लस पाँच लाख से ऊपर की जो इनकम है वो है इसकी एक लाख बाईस हज़ार छः सौ रुपये, इसका बीस परसेंट और निकाल लेंगे दो छः बारह, दो दूनी चार पाँच, दो दूनी चार दो, तो इन दोनों का टोटल करा हमने, तो टोटल करके आ गया हमारे पास जीरो टू पाँच पाँच दस, चार दो छः और एक सात, दो और एक तीन, तो thirty seven thousand twenty rupees ये बना इसका INCOME TAX। अब जो सेक्शन एटी सेवन ए है उस पर इसे कोई रिबेट नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि टैक्सेबल इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है। तो यानी अब आ गया हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो वो हमारे पास कितना चार परसेंट होता है टैक्सेबल INCOME TAX का, इसका चार परसेंट निकालेंगे तो ये आ जाएगा चार दूनी आठ, जीरो, चार सत्ते अट्ठाईस, चार तीन बारह और दो चौदह, दस से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आ जाएगा डेसिमल, यानी one thousand four hundred eighty rupees eighty पैसे। तो ये और ऐड करेंगे तो नेट INCOME TAX कितना बना, थर्टी सेवन थाउजेंड ट्वेंटी रुपीज़ में one thousand four hundred eighty rupees eighty पैसे ऐड करेंगे तो आ जाएगा पॉइंट एट जीरो ज़ीरो, आठ और दो दस, चार और एक पाँच, सात और एक आठ और तीन, thirty eight thousand five hundred rupees and eighty पैसे, thirty eight thousand five hundred rupees and eighty पैसे। उसको राउंड ऑफ करके आप लिख सकते हो thirty eight thousand five hundred one rupees. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है financial year twenty nineteen to twenty the annual income of mister Rohit age thirty years was rupees eight thousand, eight lakh eighty five thousand and four hundred. He deposit rupees this in N P S, in L I C, in, uh, N S C. He paid rupees this as tuition fee for her daughter. If he paid rupees fifteen hundred per month as an advance income tax for the eleven month, calculate the income tax paid by the him at the end of the financial year. तो इसमें बस एक एक्स्ट्रा चीज़ आपको ये दे रखी है कि वो एडवांस टैक्स पे कर रहा है हर महीने इतना, तो जितना भी हमारा टैक्स बनेगा उसमें से जितना टैक्स उसने ऑलरेडी पे कर दिया होगा उसको माइनस कर देंगे, वो आपके पास टोटल INCOME TAX आ जाएगा। ठीक है, बस इसमें एक एक्स्ट्रा काम हमें यही करना है, बाकी सब कुछ आपको वैसे का वैसे ही करना है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इसको आपको ट्राई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में कहता है कि in financial year twenty nineteen to twenty mister Reddy age 58 years, annual salary was rupees ten lakh fifty four thousand. इस एनुअल सैलरी है। He earned rupees 17,500 as interest on the saving bank account. Mr. Reddy deposit rupees 12,000 per month in GPF, 45,000 towards the annual premium of insurance policy, nineteen thou-, one lakh ninety-eight thousand as interest and rupees 40,000 as principal on the principal on the home loan. He also paid rupees 18,000 interest on the education loan. For his, uh, son, Mr. Reddy purchased a mediclaim policy of this. Calculate the income tax paid by the Mr. Reddy at the end of the financial year. Assuming the data given above for the financial year this, calculate the income tax with the new tax regime. यानी जो नया वाला टैक्स है उससे भी करना है और जो पुराने वाला टैक्स है उससे भी करना है, दोनों से करना है। तो अब यहाँ पर जो उसकी सेविंग्स है, बैंक से सेविंग बैंक अकाउंट जो है उससे उसको इतना इंटरेस्ट और मिलता है। तो जब ग्रॉस इनकम की बात आएगी तो ग्रॉस इनकम के अंदर आपको जितनी सैलरी है 10,54,000 इसकी ये सैलरी है, प्लस जो उसे इंटरेस्ट मिल रहा है 17,500 का, ये भी इसमें ऐड करेंगे तो ग्रॉस इनकम आपकी बन जाएगी यहाँ पर 0, इधर आ जाएगा 5, 7 प्लस 4 11, 5 6 7, तो 10,71,500। अब जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है 50,000 का, वो करने के बाद जो बैलेंस हमारे पास बचेगा, इसमें से 50,000 माइनस कर दोगे तो आ जाएगा 10,21,500। अब जो सेक्शन 80C है उसके अंदर डिडक्शन क्या-क्या है, तो सेक्शन 80C के अंदर जो डिडक्शन है उसमें कहता है ये कि मिस्टर रेड्डी ने डिपॉजिट किया 12,000 रुपये पर मंथ इन जीपीएफ, तो जीपीएफ के अंदर 12,000 पर मंथ यानी 1,44,000 रुपये जीपीएफ में इन्होंने इन्वेस्ट कर दिया। Rupees 45,000 toward the annual insurance policy, ठीक है, ये इंश्योरेंस कितना हो गया जी इसमें 45,000, और ही paid rupees 1,98,000 as interest and 40,000 as the principal on the home loan. Principal on home loan कितना है 40,000। He also paid rupees 18,000 interest on the education loan for his son Mister Reddy. ये इसमें नहीं आता एजुकेशन लोन पे जो इंटरेस्ट है, मेडिक्लेम पॉलिसी भी इसमें नहीं आती है। तो जो सेक्शन 80C के अंदर ये तीनों की तीनों इन्वेस्टमेंट है, इनको कर दो आप प्लस, तो ये आई है आपके पास ज़ीरो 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 पाँच चार नौ चार चार आठ बारह, two lakh twenty nine thousand. लेकिन इसमें जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो आपको मिलेगी सिर्फ एक लाख पचास हज़ार तक। तो अब आपके पास बैलेंस कितना बचेगा, ten lakh twenty one thousand five hundred में से पाँच लाख कर देना माइनस और एक लाख पचास हज़ार करना माइनस, तो कितना बचा आपके पास, ये आ गया ज़ीरो ज़ीरो पाँच एक, बारह में से पाँच सात और नौ में से एक गए आठ, यानी eight lakh seventy one thousand and five hundred rupees इतना हमारे पास आ गया ये बैलेंस। अब इसके बाद जो हमारे पास सेक्शन एटी डी है, तो एटी डी यानी जो यहाँ पर मेडिक्लेम पॉलिसी है, मेडिक्लेम पॉलिसी भी थी ना इसमें, मेडिक्लेम पॉलिसी थी twenty eight twenty seven thousand eight hundred twenty nine की। तो सेक्शन एटी डी के अंदर मेडिक्लेम पॉलिसी ये twenty seven thousand eight hundred twenty nine तक की, इसमें जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो कितना है, पच्चीस हज़ार तक है। तो ये पच्चीस हज़ार माइनस कर दो, अब बैलेंस कितना रह जाएगा, eight lakh seventy one thousand five hundred में से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड माइनस करोगे तो zero zero five, eleven minus five six और सिक्स माइनस टू फोर, यहाँ रह गया एट, तो eight lakh forty six thousand five hundred. उसके अलावा फिर सेक्शन ट्वेंटी फोर, सेक्शन 24 के अंदर था हमारे पास जो प्रिंसिपल था इसमें और इंटरेस्ट था होम लोन पर, वह था one lakh ninety eight thousand. इसकी मैक्सिमम लिमिट दो लाख तक की है, तो ये तो पूरा पूरा माइनस हो जाएगा। सेक्शन 24 इसके अंदर था हमारे पास इंटरेस्ट ऑन होम लोन, तो कितना था ये one lakh ninety eight thousand. तो अब बैलेंस कितना रह गया, eight lakh forty six thousand five hundred में से one lakh ninety eight thousand minus कर देंगे तो ये आ गया आपके पास सिक्सटीन माइनस एट एट, तेरह में से नौ चार और यहाँ आ गया सात में से एक छः, यानी six lakh forty eight thousand five hundred. इसके बाद जो उसको इंटरेस्ट मिल रहा है यहाँ पर एजुकेशन लोन का जो इंटरेस्ट वो पे कर रहा है उस पर एट फाइनेंशियल ईयर तक उसको छूट मिलेगी। तो यहाँ पर अगर हम सेक्शन एटी ई का अमाउंट है कितना, eighteen thousand interest on education loan, तो इस पर ये पूरा का पूरा डिडक्ट हो जाएगा। तो अब हमारे पास बैलेंस कितना रह गया, six lakh forty eight thousand five hundred में से एटीन थाउजेंड माइनस करना है। तो अब ये आपके पास बच गया zero zero five zero three six lakh thirty thousand and five hundred rupees. अब इसके अलावा जो उसको इंटरेस्ट मिल रहा था सेविंग बैंक पे सत्रह हज़ार पाँच सौ का, तो उसमें से दस हज़ार तक पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो वो होता है सेक्शन एट्टी टी टी ए, इसके अंदर आपको दस हज़ार रुपये तक की छूट मिलेगी, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट। अब बैलेंस कितना रह गया, अब बैलेंस रह गया हमारे पास six lakh thirty thousand five hundred में से टेन थाउजेंड और हम माइनस कर देंगे तो ये रह गया six lakh twenty thousand five hundred. तो अब जो आपके पास ये आया six lakh twenty thousand five hundred, ये बनेगा आपका टैक्सेबल इनकम। अब ये जो टैक्सेबल इनकम आई तो इसके ऊपर आपको लगाना है INCOME TAX। अब INCOME TAX कितना लगेगा, टैक्सेबल इनकम है हमारी six lakh twenty thousand and five hundred, यानी पाँच लाख से ऊपर होगी। तो पाँच लाख से ऊपर अगर होती है तो INCOME TAX कैलकुलेट जब हम करते हैं तो उसके अंदर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये प्लस पाँच लाख से ऊपर जो इनकम होगी यानी एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ, इसका बीस परसेंट, तो ये आ गया बारह हज़ार पाँच सौ प्लस इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया thirty six thousand and six hundred rupees. ये INCOME TAX हुआ। अब इस INCOME TAX में क्योंकि, अ, जो एक रिबेट हमें बाद में मिलता है, इनकम अगर पाँच लाख से कम होगी तो वो रिबेट तो मिलेगा नहीं, क्योंकि वो तो six lakh twenty thousand five hundred है। तो वो रिबेट छोड़ के फिर हम एजुकेशन सेस लगाते हैं इस पर चार परसेंट का, तो thirty six thousand six hundred पर चार परसेंट का एजुकेशन सेस लगाया, चार छः चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, चार तीन बारह और दो चौदह, यानी जो टोटल INCOME TAX है थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में one thousand four hundred and sixty four और ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा आपके पास, अ, छः और चार दस, छः सात आठ, thirty eight thousand sixty four rupees, thirty five thousand आ रहा है यार।
अब फिर इसी क्वेश्चन को ही हमें जो नया वाला टैक्स है, calculate the income tax with new tax regime slab, तो नए वाले टैक्स के अकॉर्डिंग अगर हम इसमें INCOME TAX लगाते हैं तो कितना बनेगा। अभी हमारा INCOME TAX बना है क्या, thirty eight thousand and sixty four rupees, ठीक है। तो नए टैक्स के अकॉर्डिंग अगर हम पहले इसकी ग्रॉस इनकम निकाल लेते हैं, ग्रॉस इनकम है इसकी ten lakh fifty four thousand plus seventeen thousand five hundred, इसको हमने ऐड किया, सात चार ग्यारह, पाँच छः सात जीरो, तो ten lakh seventy one thousand and five hundred ये इसकी टोटल ग्रॉस इनकम आ गई। अब जो नया वाला स्लैब होता है उसके अकॉर्डिंग कोई आपको डिडक्शन विडक्शन कुछ नहीं करनी, सीधा स्लैब पर जाना है और स्लैब में आप देखोगे भाई दस लाख से ऊपर अगर इनकम है तो उस पर कितना टैक्स लगेगा। तो दस लाख से ऊपर अगर इनकम आती है दस से लेकर बारह लाख तक तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड लगेगा, और दस लाख से ऊपर की जो इनकम है उस पर बीस परसेंट लगेगा। तो seventy five thousand income tax, seventy five thousand तो लगा ही लगा, और जो दस लाख से ऊपर की इनकम है कितनी, सेवेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इस पर बीस परसेंट का टैक्स और लगेगा। तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्लस दो पंजे दस, दो एकम दो एक तीन और दो सत्ते चौदह, जीरो जीरो तीन पाँच चार नौ सात और एक आठ, तो eighty nine thousand three hundred rupees ये टैक्स हो गया। अब इस पर जो एजुकेशन सेस है वो तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है, वो नहीं छूटेगा। तो उस पर चार परसेंट और आप ऐड कर दो, एटी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का चार परसेंट और निकाल लो, चार तीन बारह, चार नौ छत्तीस और एक सैंतीस, चार अट्ठे बत्तीस और तीन पैंतीस। तो जो टोटल INCOME TAX है, टोटल INCOME TAX कितना बना, एटी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अंदर three thousand five hundred and seventy two और ऐड कर दो तो ninety two thousand eight hundred and seventy two rupees. तो नए स्लैब के अकॉर्डिंग इतना टैक्स, इतना टैक्स देना पड़ेगा, और जो पुराने वाला स्लैब है उसके अकॉर्डिंग इतना टैक्स देना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा फ़र्क आ रहा है। तो अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा स्लैब चूज़ करते हो। अ, इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज है हमारी वो ये फिनिश हो जाती है। तो आई होप इसकी हेल्प से अब आपको INCOME TAX कैलकुलेट करना आ गया होगा, कैसे आप INCOME TAX कैलकुलेट कर सकते हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks all of you.